केवल चार बादाम का सेवन करेगा हर बिमारी का जड़ से इलाज नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज हम आपको बादाम खाने के कुछ फाइदों के बारे में बताएंगे वैसे तो बादाम को सीधा भी खाया जा सकता है लेकिन अगर आप इसको पानी में या फिर दूद में बिगो कर खाएं तो इसे शरीर को बहुत से फाइदे मिलते हैं बादाम सुखे मेवों में सबसे पोश्टिक आहर है जो मानुशरीर के लिए स्वास्थे वर्दक होता है दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि आपको बादाम का सेवन कैसे करना चाहिए और कितनी मातरा में करना चाहिए आप बादाम को पानी में भिगो कर या फिर दूद में उबाल कर भी खा सकते हैं लेकिन आज हम आपको बादाम को पाने में भिगो कर खाने के फायदों के बारे ने बताएंगे आईए जानते हैं कैसे करना है आपको बादाम का सेवन दोस्तों आपको रात को सोते समय चार से पाँच बादाम लेने हैं और उन्हें एक कटोरी पानी में भीगो कर रख देना है सुबह उठकर खाली पेड आपने इन बादाम का चिलका उतार कर इने खा लेना है ऐसा आपको रोजाना करना है इससे आपको बहुत से फायदे मिलेंगे तो आईए जानते हैं उन फायदों के बारे में बालों के लिए बादाम दोस्तों बादाम का सेवन बालों के लिए फायदे मिलेंग होता है जिन लोगों के बाल जड़ते हैं बालों की ग्रोथ नहीं आ रही उनके बालों में रूखा पन गया है या फिर बाल सफेद हो गई है तो उन्हें बादाम का सेवन जरूर करना चाहिए भीगे बादाम खाने से बालों से जुड़ी हर समस्या ठीक हो जाएगी और आपके सफेद बाल भी जल्दी ही काले हो जाएंगे स्किन के लिए पाइदे मन दोस्तों चेहरे की जूरियों को दूर करने के लिए और चेहरे के रंग को साफ करने के लिए आप बादाम का सेवन कर सकते हैं बादाम खाने से स्किन पर जाया नहीं आती और नाहीं जूरिया आती है और चेहरे के कील मुहासे भी इसके सेवन से ठीक हो जाते हैं इसलिए दोस्तों आपको भीगे बादाम का सेवन जरूर करना चाहिए दिमाग को तेज रखे दिमाग को तेज करने के लिए भी बादाम का सेवन जरूरी होता है जिन लोगों की यादाश्ट कमजोर हैं उन्हें पड़ा हुआ याद नहीं रहता वो जल्दी ही चीजों को भूल जाते हैं तो ऐसे लोगों को बादाम का सेवन जरूर करना चाहिए इससे उन्हें काफी फाइदा मिलेगा और उनकी समण शक्ती भी बढ़ जाएगी हडियों को मजबूत बनाए भीगे बादाम का सेवन आपकी हडियों को भी मजबूत बनाता है इसके सेवन से आपकी हडियां वजर के समान मजबूत बनती हैं और उनमें केल्शन की कमी भी पूरी हो जाती है दोस्तों अगर आपको जोडों में दर्द रहता है तो वो भी भीगे बादाम खाने से ठीक हो जाता है इसलिए आपको इनका सेवन करना चाहिए आँखों की रोशनी बढ़ाए आँखों की रोशनी बढ़ाने में भी बादाम काफी सहायक है अगर आप अपने बच्चे को रोजना भीगे बादाम खिलाते हैं तो इससे उनकी आँखों पर जो चश्मा लगा हुआ है वो भी उतर जाता है और उनकी आँखों की रोशनी बढ़ती है अगर आपकी आँखों में खुजली होती है तो तब भी भीगे बादाम आपके लिए फाइदेमन होते हैं इनसे आपकी आँखों की हर बिमारी ठीक हो ज बढ़ता और इंसुलिन हार्मोन के बनने में मदद मिलती है इसलिए मदुमे के रोगियों को भीगे बादाम का सेवन करना चाहिए ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखे जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे श्रीर में ब्लड प्रेशर सोडियम और पोटेशम की मात्रा बढ कर जाए तो ये हार्ट की बिमारियों को बढ़ाना शुरू कर देता है ऐसे में बादाम का सेवन ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर सकता है बादाम में बहुत ही कम मात्रा में सोडियम पाया जाता है इसमें पाय जाने वाले पोशक तत्व धम्नियों के रख्ट संकुचन और जमाव को रोकते हैं जिससे ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है हरीदय के लिए भीगे हुए बादाम बादाम में पाय जाने वाले पोशक तत्व और एंटी ऑक्सिडेंट बुन हरीदय को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करते हैं ये कोलेस्ट्रोल को संतूलित करके ह हार्ट अटेक और श्ट्रोक जैसे बिमारियों को बढ़ने से रोकते हैं ये उन रखत वाहिकाओं को खोलने का भी काम करते हैं जिनके अंदर प्लाक जमा हो जाता है जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया कि बादाम के अंदर विटामिन E भरपूर मातरा में पाया जाता है जो हार्ट अटेक के खतरे को कम करता है इसलिए दोस्तों बादाम का सेवन हरीदय के लिए एक उपयोगी आहार माना गया है तो दोस्तों ये थे भीगे बादाम के फायदे अगर आप भी रोजाना बादाम को पानी में भीगो कर खाते हैं तो इससे आप इन सब बिमारियों से बचे रह सकते हैं और अपने शरीर को पूरी त्रहें से स्वस्त और तंदुरुस्त बना सकते हैं तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीस लाइक और शेयर जरूर कीजिए साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब ये वेबल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन समय से आती रहे धन्यवा दोस्तों